Hello friends and my dear student, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Tray Dryer और Drum Dryer के बारे में। ये इक्विपमेंट हम Drying की प्रोसेस में यूज़ करते हैं। इस वीडियो में हम देखेंगे ये किस प्रिंसिपल्स पे काम करते हैं, Construction इसका क्या है, किस तरह से काम करते हैं, Working के बारे में बात करेंगे, कहाँ यूज़ होते हैं और इनके एडवांटेज और डिसएडवांटेज के बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे। तो मेरा नाम है डॉक्टर महेंद्र प्रताप सिंह। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे Tray Dryer के बारे में। तो ये जो हमारा इक्विपमेंट है, ये इसके अंदर जो हीटिंग है होती है कन्वेक्शन हीटिंग। जब हॉट एयर हमारी सर्कुलेट होती है और जो ट्रेस के ऊपर हमारा सब्सटेंस है जिसके अंदर मॉइस्चर कंटेंट है उसके ऊपर जब पड़ती है तो वहाँ से मॉइस्चर इवापोरेट होना शुरू होता है और वहाँ से मॉइस्चर रिमूव हो जाता है। तो अगर हम इसका Principle वो देखें तो आसान है। जो ट्रेज है उसके ऊपर हमारा सब्सटेंस प्लेस्ड रहता है, हॉट एयर उसके ऊपर आती है, उसको हीट करती है और मॉइस्चर रिमूव हो जाता है। अगर हम इसके Construction की बात करें तो इसका Construction जो है काफ़ी सिंपल है। हम लोगों ने अपनी प्रैक्टिकल अब लैब्स में भी Tray Dryer वो देखे हैं स्मॉल स्केल में। इसमें क्या होता है कि एक रेक्टेंगुलर चैम्बर होता है, इसकी वॉल्स के अंदर जो है ट्रेज जो है प्लेस्ड रहती हैं। नीचे के साइड एक फैन अटैच होता है जो कि हॉट एयर को सर्कुलेट करता है। इस साइड से जो भी हमारी एयर है उसका आउटलेट रहता है और यहाँ से फ्रेश एयर इंसर्ट होती है। जहाँ पे फ्रेश एयर इंसर्ट होती है वहाँ पे एक हीटर प्रोवाइड किया जाता है जो कि हमारी फ्रेश एयर को हीट करता रहता है। तो अगर हम इसका Construction वो देखें, it consist of a rectangular chamber whose wall are insulated. ये एक रेक्टेंगुलर चैम्बर होता है जिसकी वॉल जो है इंसुलेटेड रहती हैं, मीन्स इसके आउटसाइड के इन्वायरमेंट के टेम्परेचर और अंदर के टेम्परेचर में एक दूसरे से कम्युनिकेशन नहीं होता है, इंटरचेंज नहीं होता है। जो हमारी ट्रेज हैं उनका नंबर्स डिपेंड करता है कि हमारा इक्विपमेंट का साइज क्या है। जो हमारी ट्रेज हैं ये हमारे रेक्टेंगुलर या स्क्वायर शेप की होती हैं और प्लेस्ड होती हैं ट्रक्स और व्हील के ऊपर, जिसके थ्रू हम जो हमारी ट्रेज हैं उनको चैम्बर के अंदर रोल इन और रोल आउट करके यूज़ करते हैं। मीन्स उसके अंदर उसको इंसर्ट करते हैं और बाहर निकालने का काम करते हैं इसके थ्रू। For air circulation a fan is fitted in the dryer. Air circulation के लिए फैन इसके अंदर अटैच होता है। अगर हम और इसके इसमें इलेक्ट्रिकली हीटेड एलिमेंट प्रोवाइड किया जाता है जिससे कि हम एयर को हीट करते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं इस इक्विपमेंट के Working के बारे में। तो जो भी हमारा वेट सॉलिड है जब उसे हमें ड्राई करना होता है तो उसको हम ट्रेज में डाल देते हैं, प्लेस कर देते हैं और उस ट्रेज को हम चैम्बर के अंदर डाल देते हैं। फ्रेश एयर उसके अंदर इंट्रोड्यूस करते हैं। फ्रेश एयर जब हीटर के कांटेक्ट में आता है तो वो हॉट हो जाता है, उसका टेम्परेचर बढ़ जाता है और जो हमारा फैन है उसको उसके अंदर सर्कुलेट करता है दो से पाँच मीटर पर सेकेंड की रफ्तार से। तो जब हमारा फैन उसको सर्कुलेट करता है तो उसमें क्या होता है, वहाँ पे एक क्रिएट होता है टर्बुलेंट फ्लो, जिसके कारण कि वहाँ पे जो है पार्शियल वेपर प्रेशर डिक्रीज हो जाता है, लोअर हो जाता है, जो कि रिड्यूस करता है thickness of air boundary layer. Means हम आसान भाषा में कहें तो जो हमारी एयर है वो प्रॉपरली उसके अंदर सर्कुलेट होना स्टार्ट हो जाती है। Air condition condition throughout the equipment properly maintain हो जाती है। उसके बाद हम क्या करते हैं, water get evaporated and picked up by the air. जो हमारा वाटर है, हमारे सब्सटेंस के अंदर मॉइस्चर है, वो इवापोरेट होता है और हमारी एयर के साथ में वो कंबाइंड हो जाता है। उसके बाद में जो हमारा मॉइस्चर है उसको हम डिस्चार्ज कर देते हैं through the outlet of the air. जहाँ से हम एयर का आउटलेट कर रहे हैं वहाँ से उसको डिस्चार्ज कर देते हैं। बट यहाँ पे हम कुछ कंडीशंस देखते हैं। 80 से 90 परसेंट, एट्टी टू नाइन्टी परसेंट जो हमारी एयर होती है उसको हम रिसर्कुलेट कर देते हैं, फिर से उसमें सर्कुलेट कर देते हैं, और 10 टू 20 परसेंट फ्रेश एयर ही हम अलाउ करते हैं अगर हमारा सब्सटेंस एयर के कांटेक्ट में आने से ख़राब नहीं होता है उस कंडीशन में। अब हम इसके Uses के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसका जो Uses है, अगर स्टिकी मटेरियल है, प्लास्टिक सब्सटेंस है, ग्रेनुलर मास है, क्रिस्टलाइन मटेरियल है, हाँ, प्रेसिपिटेट है, पेस्ट है, तो उस कंडीशन में हम Tray Dryer को यूज़ करते हैं। अगर हमारे क्रूड ड्रग है, केमिकल सब्सटेंस है और पाउडर्स है, उस कंडीशन में भी हम Tray Dryer को प्रेफर करते हैं। अब हम इसके एडवांटेज के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसका जो पहला एडवांटेज है, no hand handling loss. Means इसमें हैंडलिंग लॉस बिल्कुल भी नहीं होता, जितना मटेरियल हमने डाला है उतना टोटल हम कलेक्ट कर लेते हैं। जो दूसरा है, wide variety of material can be used. इसमें मोस्टली uh, हर प्रकार के सब्सटेंस को हम ड्राई कर सकते हैं कि अगर हमारा सब्सटेंस थर्मोलबाइल नहीं है तो उस कंडीशन में हम हर सब्सटेंस को यहाँ पे ड्राई कर लेते हैं। तीसरा है, valuable product can be handled efficiently. अगर हमारा सब्सटेंस कॉस्टली है तो उस कंडीशन में भी हैंडलिंग लॉस बिल्कुल नहीं है, तो वैल्यूएबल सब्सटेंस को भी हम इसके अंदर हैंडल कर लेते हैं। Operate batch wise, no contamination. Means ये एक बैच प्रोसेस है जिसके अंदर की कंटामिनेशन के चांसेस बिल्कुल नहीं होते हैं। अब हम इसका डिसएडवांटेज देख लेते हैं। तो इसमें जो पहला डिसएडवांटेज है, लेबर कॉस्ट ज़्यादा होती है। ट्रे में सब्सटेंस को लोड करना, अनलोड करना, प्रोसेस को मॉनिटर करना, उसमें लेबर ज़्यादा रिक्वायर्ड होते हैं, इसलिए इसकी इसमें लेबर कॉस्ट ज़्यादा होती है। जो दूसरा है, the process is time consuming. ये एक टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, मीन्स जब तक प्रॉपर Drying नहीं हो जाती आप उसमें कुछ भी नहीं कर सकते। तो आप जब भी सब्सटेंस को ड्राई करने के लिए Tray Dryer में डालते हैं तो आप एक पर्टिकुलर टाइम के लिए उसको छोड़ना पड़ता है।
अब हम लोग बात कर लेते हैं Drum Dryer के बारे में। इसके और भी नाम है, जो पहला नाम है रोलर ड्रायर इसको हम बोलते हैं और फिर ड्रायर भी बोलते हैं। तो अगर हम इसके Principle की बात करें तो इसके अंदर एक हॉलो मेटेलिक सिलेंडर होता है जो कि हीटेड होता है और उसको हम पार्शियली डिप्ड कर देते हैं उस सोल्यूशन में जिसको हमको ड्राई करना होता है। तो जो भी हमारा हॉलो सिलेंडर है वो जो है लॉन्जिट्यूडनली एक्सिस पे रोटेट करता है और इसको हम डिप करते हैं अपने सब्सटेंस जिसको हमें ड्राई करना है। तो क्या होता है कि जो भी हमारा सोल्यूशन है वो उस ड्रम कैरी करता है और ड्रम हॉट होने के कारण जो भी हमारा सब्सटेंस है ड्राई होता है और उसको हम डॉक्टर्स नाइफ को यूज़ करके वहाँ से कलेक्ट कर लेते हैं। अगर हम इसके Construction की बात करें तो इसका Construction कुछ इस प्रकार है। इसके अंदर ये एक हॉलो ड्रम है, मीन्स खाली ड्रम है जो कि हीटेड होता है। इसको हम अं-, अंदर से हीट करते हैं। अब क्या करते हैं, इसको हम डिप कर देते हैं जो भी हमारा फीड पैन होता है जिसके अंदर वो सोल्यूशन है जिसको हमको ड्राई करना है। अब क्या ये जब रोटेट होता है क्लॉकवाइज तो उस कंडीशन में क्या होता है कि यहाँ पे हमने एक स्प्रेडर अटैच कर रखा है जो कि जो भी फिल्म यहाँ पे फॉर्म हो रही है, जो भी लिक्विड पिक हो रहा है उसको इसके ऊपर प्रॉपरली स्प्रेड कर देता कर देता है। उसके बाद में हम जो, जो भी हमारी लिक्विड फिल्म है वो इसके ऊपर अटैच होकर ट्रेवल होती रहती है और यहाँ पे वो हॉट इन्वायरमेंट के कारण ड्राई होती है। हीट होने के बाद में डॉक्टर्स नाइफ अटैच होता है जो कि हमारे सब्सटेंस को स्क्रब करके वहाँ से बाहर निकाल लेता है। तो अगर हम इसका Construction वो देखें, it consist of a horizontal mounted hollow steel drum. ये एक स्टील का खाली ड्रम होता है जो कि हॉरिजॉन्टली माउंटेड होता है। इसके अगर हम आकार की बात करें तो ये 0.6 टू 3 मीटर का डायमीटर होता है और 0.6 टू 4 मीटर इसकी लेंथ होती है। हाँ, जो भी हमारा फीड पैन है वो प्लेस्ड होता है in the such way that जो उसके अंदर पार्सली वो डिप रहे, इस तरह से प्लेस्ड रहता है कि उसके अंदर पार्सली डिप रहे, जिसके कारण कि एक अच्छी लेयर हमें अपने ड्रम के ऊपर प्राप्त हो सके। हाँ, जो हमारा ड्रम होता है उसके एक साइड में स्प्रेडर अटैच होता है और दूसरे साइड में हम डॉक्टर्स नाइफ अटैच करते हैं हमारे सब्सटेंस को वहाँ से स्क्रैच करके बाहर निकालने के लिए। तो अगर हम इसके Working की बात करें तो इसमें क्या होता है, steam is placed inside the drum, means जो भी हमारी स्टीम है उसको हम ड्रम के अंदर प्लेस्ड कर देते हैं। हीट ट्रांसफ़र होती है कंडक्शन के कारण और हमारा जो ड्रम है वो हीट होता है। ड्रम रोटेट करता है तो क्या होता है, और वो ड्रम का जो रोटेशन है वो वन इस वन टू टेन आरपीएम होता है, रोटेट होता है और उसके अंदर डिप्ड रहता है हमारे सब्सटेंस के अंदर, तो वहाँ से वो लिक्विड मटेरियल को अपने ऊपर चिपकाता है, एडहर करता है और एक फिल्म फॉर्म करता है। वो फिल्म जब होती है अपनी वो जर्नी के थ्रू वो ड्राई होती है और जब वो ड्राई होती है उसके बाद में लास्ट में हम उसको स्क्रैच करके डॉक्टर्स नाइफ को यूज़ करके कलेक्ट कर लेते हैं बिन के अंदर। तो इसका जो Working है वो आसान है, मीन्स जो भी हमारा सब्सटेंस है, अ, हमारे हम ड्रम को स्टीम के थ्रू हीट करते हैं। हीट होने के बाद क्या होता है, उसको हम अपने सब्सटेंस वो जिसको हमें ड्राई करना है उसके अंदर डिप्ड कर देते हैं। जो ड्रम है वो एक से दस आरपीएम पे रोटेट करता है, उसके ऊपर उस, अ, लिक्विड की एक फिल्म फॉर्म होती है। वो फिल्म जब ट्रेवल करती है अपनी वो जर्नी के थ्रू तो वो वहाँ पे ड्राई होती है हीट के कारण, और जब ड्राई होती है तो हम वहाँ पे डॉक्टर्स नाइफ के थ्रू उसको स्क्रैच करके बाहर निकाल लेते हैं और बिन में कलेक्ट कर लेते हैं। इसके अगर हम Uses की बात करें तो ये यूज़ होता है for the drying of solution, slurries and suspension. अगर हम प्रिपेयर करें सोल्यूशन, अगर हमारे पास स्लरी है या सस्पेंशन है उसको ड्राई करने के लिए यूज़ होता है। ये यूज़ होता है अगर हम मिल्क प्रोडक्ट प्रिपेयर कर रहे हैं, स्टार्च प्रोडक्ट बना रहे हैं, फेरस साल्ट प्रिपेयर कर रहे हैं, पिगमेंट क्रिएट कर रहे हैं, एंटीबायोटिक्स, अ, एंटीबायोटिक्स प्रिपेयर कर रहे हैं और डीडीटी सोल्यूशन प्रिपेयर कर रहे हैं और इंसेक्टिसाइड अगर हम प्रिपेयर कर रहे हैं तो उस कंडीशन में हम इसको यूज़ करते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं इसके एडवांटेज के बारे में। तो इसका जो पहला एडवांटेज है वो इसमें है Drying टाइम is less. इसके अंदर Drying टाइम लेस होता है। Heat sensitive material can be dried. अगर आप देखें तो जो ड्रम है उसका रोटेशन स्पीड वन टू टेन RPM होती है, मीन्स बहुत कम समय तक सब्सटेंस हमारा हीट के कांटेक्ट में आता है, जिसके कारण कि अगर हमारा सब्सटेंस हीट सेंसिटिव है तो उस कंडीशन में भी हम इसको ड्राई, इसको इस इक्विपमेंट को यूज़ कर सकते हैं। जो दूसरा है वो है ऑक्यूपाई लेस स्पेस। ये इक्विपमेंट कम स्पेस ऑक्यूपाई करता है और इसको हम आसानी से छोटे स्पेस में यूज़ कर सकते हैं। जो तीसरा है वो है rate of heat transfer and mass transfer is high. इसमें हीट ट्रांसफ़र और मास ट्रांसफ़र का रेट हाई होता है, मीन्स हम डायरेक्टली जो ड्रम है उसको हीट सप्लाई करते हैं। जो ड्रम की थिकनेस है वो ज़्यादा नहीं होती, जिसके कारण कि हीट ट्रांसफ़र भी अच्छा होता है और सब्सटेंस हमारा आसानी से ड्राई हो जाता है। जो फोर्थ इसका एडवांटेज है वो ये है कि the product obtained is completely dry. इस प्रोसेस में जो हमें प्रोडक्ट मिलता है वो कम्प्लीटली ड्राई होता है, उसको हम फाइनल फॉर्म में सब्सटेंस को कह सकते हैं। अगर हम डिसएडवांटेज की बात करें तो पहला डिसएडवांटेज इसका है मेंटेनेंस इस कॉस्ट is high. इसकी मेंटेनेंस कॉस्ट थोड़ा हाई होती है। उसके बाद नंबर टू है skilled operator are required to control process condition. Means अगर आदमी को पता नहीं है कि प्रोसेस कंडीशन क्या है, मीन्स कितना हीट करना है ड्रम को, रोटेशन की स्पीड क्या करना है, ये इन सब चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए एक हमें स्किल्ड ऑपरेशन जिसने इस प्रोसेस को पहले से किया हो उसको ही हम इसमें ऑपरेट ऑपरेशन में लगा सकते हैं। अननोन पर्सन Drying प्रॉपरली नहीं कर पाएगा। ओके फ्रेंड्स, ये दोनों ड्रायर आपको प्रॉपरली समझ में आ गए होंगे। कहीं भी अगर कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।